कि बीदेशी पैसा से बीदेशी बिरियानी आ रहा है उसमें मस्नी कर रहे हैं और फोटो खिच्वा रहे हैं गोड़ा को नामिले घास और गधा खा रहे हैं चपन प्रास जब जम्भू कास्मिर हिंदू पर अतियाचार होता है तो बंगाल में कोई रेली नहीं निकलती है कोई धर्णा नहीं होता है पकिस्तान चिंदाबाद आजादी की बात हो सकती है वहां प्राइमिस्टर जाएंगे उद्गाट निकारकम में उनको कला घंदा दिखाए जागा गोबेक बोला जाएगा वहां तो रोहिंगा आते हैं मायनमार से उनको कोई गोबेक नहीं बोलता है बंगलादेश से घुसपेटी आते हैं उनको गोबेक नहीं बोला जाता है क्योंको वोटर है हमारे देश के जसस्य प्रधानमंत्री मालने मोधी जीन है उसका नेत्रूत कर रहे हैं और उनके नेत्रूत में जलस्ताल अंतरिक्ष हर जगा देश का प्रवाव बढ़ रहा है दुनिया में पूरव से पस्चिम उत्तर्शे दक्षिन हर जगा भारतियों का सम्मान बढ़ रहा है भारत का सम्मान बढ़ रहा है देश में आर्थिक ओद्योगिक शिक्षा चिकित्सा हर दिश्टी में हर छेत्र में देश की प्रगति हो रही है और देश की लोग खूस है इसलिए इस स सायदिक इस देश में कभी मिलता है हमको इस प्रकार नेता मिला है और उनके हाथ पकड़ करके आगे देश बढ़ रही है हमारे प्रधान मंत्री नहीं इस देश की समाज को बहुत कोछ दिया है खाने पीने रहने की खाना पकाने की सौचालई से लेकर के मिसाईल तक सब दि 225 किलोमेटर शीमा में अभी 1000 किलोमेटर जहां कोई बाड नहीं बेड़ा नहीं है इसलिए पारसवर्थी देशों से लोग आकर हमारे देश में उत्पाग मचाते हैं वहां की सरकार नहीं चाहती कि ये बेड़ा ये देश राज जो सुरक्चित हो इसलिए मेरा कहना है हमारे प्रधान मंत्री जी का जो उपलब्दी है वो काबिल तारीफ है हमारे लिए गर्व की बात है हमारे प्रधान मंत्री ने समाच के बहुत कोछ दिया उसके साथ बंगाल से हमारे लोगों के लिए जो सबसी बड़ी बात है ये नागरिक्ता कानून महोदाय हज्जारों लाखों परिवार बिस्तापी थोकर के प्रताडी थोकर के अपने मा बेहनों के शम्मान धर्म रक्षा के लिए मंगला देश तथा पाकिस्तान से यहां आए है महोदाय हमारे देश के पूरवजों ने हमारे महापूरुसों महात्मा गांदी से लेकर का हमारे प्रधान मंतरी महन महन सिंग हर पार्टी के हर बिचार के हर सरकार के मुख्या लोग इन लोगों को नागरिक्ता देने के लिए वादा किया है लेकिन किसी ने नहीं नभाया हमारे पार्टी का प्रतिश्चा था डक्टर समापरसाद मुखार जी जो बंगाल से आते हैं वो इस देश के अख़नदा के लिए अपना बलिदान दिये है क्योंकि इन रिफियोजियों का सम्मान और सुरक्षा उनके सामने सर्वापरी था मोहदाई उन्ही लक्ष को पूरा करते हुए मान्यों मोदी जैना इस अथिहाचिक कदम उठाया है जिन परिवारों ने पिड़ी दर पिड़ी इस नगरिक्ता कानून और नगरिक्ता के लिए रहा देख रहे थे उनका सपन को उन्हें पूरा किया मोहदाई इन लोगों ने बंगला देश चोड़ करके या तो पाकिस्तान चोड़ करके देश में यहां कि दो रुपया चावल खाने के लिए नहीं आएं, दो रुपया आटा खाने के लिए नहीं आएं, ना तो आवास जोजना, ना तो सोचाल ना तो ग्यास के लिए आएं, इन लोगों ने अपने परिवार के लोगों को देश का स्वतंत्रता के लिए बलिदान के लिए ब दिम्यदारी था उजिस दिम्यदारी को हमारे नेता मानने मोदी ने निभाया है इसलिए लोग रास्ता में उतर करना चाहते हैं मोदी ये ने बहुत कुछ दिया लेकिन उनका सबसे बड़ा दान है इन रिफ्यूजों को नागरिकता देना ये अथिहासिक कदम है और इसलिए इन लाखो परिवार ने यूगों तक पिड़ी दर पिड़ी मोदी के याद करेंगे मोदय इस अथिहासिक कदम के कारण जो लाखों लोग दुनिया की किसी देश के नागरिक नहीं थे ना तो मंगला देश ना तो पाकिस्तान ना तो आफगानिस्तान ना तो भारत का इस देश में रह रहे थे लेकिन ये इस देश के नागरिकता का अधिकार उनको नहीं था तो बंगाल में कोई रेली नहीं निकलती है, कोई धरना नहीं होता है, जब बंगला देश पाकिस्तान में हिंदू अपर अत्याचार होती है, कोई रेली नहीं होती है, जब पाकिस्तान में हिंदू का अत्याचार होता है, कोई साहिन भाग नहीं होता है, ना तो बंगला जमावड़ा या तो सरकास होता है, जो हम अज देख रहे हैं, बीदेशी पैसा से बीदेशी बिरियानी आ रहा है, उसमें मस्ती कर रहे हैं, और फोटो खिचवा रहे हैं, ऐसे बहुत लोग देश में हैं, जो घोर निंदनी हैं, इस देश की साविमान, असमिता का उपर रहे हैं, गोबैकशिये कर रहे है, और अनके बारे में मूलना चाहता हूँ, जो लाखोग पर रिवार रात के अंधरे में, पंगलादे से यहां आ रहे ते, आप क्यों ने जुलुस निकाले, क्यों 내ह चिलुस निकाले, उँनका उपर अथ्याचार बंद करने के लिए, वहां रेली निकाल रहे हैं महोदाई हमको रेली करने का सभा करने का प्रधान मंत्री को अभिनांदन करने के कारकम करने के अनुमती नहीं है जहां गोशना करते हैं पुलिस मना करती है उल्टा हुआ 144 धारत जारी करती है कि हम कारकम ना कर पाए और हम जहां जाते हैं हमको कारून का उलंगन करना पड़ता है हमारी अधिकार को और यताने के लिए प्रधानमन जी को अभिनान करने के लिए कितनी बिढम बना है हमारे पास समाज है हमको कारिकम करने का उन्मुती नहीं है जिनके पास कारिकरता है लोग नहीं है आदमी नही वो रेली कर रहें जगडा कर रहें आपस में मार्थीट कर रहें कितनी भृडविभान ऑना है देखें एक तॉ अआए है गधा उना मिले गास और ङृषा खा रहे चपन परास में यह सथी है देश में ऑचन जमलत दिख होती है मौने के लिए जो हिंख नाहीं हम कौ तबाहत परमे का रखन पमाने घोजने को हएं को जिसको कोई जानता नहीं, चार अदमी मोशाद नहीं उसको धनोप है, हमारे चीङ मिनिस्टर पूरा देश में घुंघौंग जिन मिकर रही है, कोई मरा ने किया, कोई ने रोका और हमको रोका जा रहा है हमारे नगरी का अधिकार को गनतांतिक अधिकार को अधिकार को अधिकार से हमको बंचित किया रहा है महोड़ाई ये बड़ी दैनिस्तीती है यहाँ MP है जो यहाँ जिनके नाक के सामने ये कानून पारित हुआ है ये कानून में चर्चा में भाग लिये हैं और महा महिम का दस्तकास के कारण ये कानून आई संग्विधान का एक हिस्सा बन गया है संग्विधानी कानून का उपर निंदा प्रस्ताव लाया आता है ये सरासर संग्विधान का उलंगन है इसकी निंदा होनी चाहिए ना संग्विधान में इस देश में किस्यू कही अधिकार नहीं है यहाँ जिन लोगों ने संग्विधान बोल रहे थे सेव टेबियों को सी हमको प्लाकट दिखा रहे थे मैं उनका पोलना चाहता हूँ संग्विधान को बेजज़त किसने किया है कॉंग्रेस ने तो इसको कागज का पुलिंदा बना कर रख दिया है संग्विधान का संभान कहा है इतने दीन से एक संग्विधान को जैसा चाहे वैसा उन्होंने यूज़ किया है और बंबंधियों ने, कॉंदियों ने कभी संबान नहीं किया ना संग्विधान चाहते हैं उटो अरज्श्यात और अरजगता चाहते है आज भी देश में जहाँ Communist है वहाँ औरजगता है जहाँ औरजगता है वहाँ पीछे Communist है वीदेशी बिचार, वीदेशी प्रत्षान, वीदाशी पैसा लेके देश में उत्पाद मचाना इनकी ध्रम हो गई है और जो TMC पार्टी हमारे वहां वो कहां है और संग्विधान कहां है दूर दूर तक संग्विधान के साथ कोई संब्द नहीं है हमारे वहां संग्विधानिक जो प्रमुख है महामुहीम राज्यपाल उनके साथ क्या वभरती आ जाता है उनको रास्ता में खड़ा होके काला गाड़ी पर थपण माते हैं, उनको अप्मान करते हैं, उनका मंत्री, मुक्क मंत्री उनके अपसब बोलते हैं, वो उन्यूभार्सिटी एक चांसिलर है, आप समझ सकते हैं, चांसिलर को वाँ कॉन्वोकेशन में निमांत्रन नहीं है, यह हिंदुस्तान में हो रहा है, और व प्रतिश्टी उन्यूभासिटी, जैसे बहुत पराने और प्रतिश्टी उन्यूभासिटी, उसमें उनको एंट्री नहीं है, वो कहें कॉन्वोकेशन में, सारा विद्यार्थियों को उनके पीछे लगा दिया गया, एक घंटा साूटिंग हुआ, नाराबाजी हुआ, काला प्रतिश्टी नहीं है, और मैंने मेरे साथ जीदे में बैटे हुए DM, पूचिया MP को, वहां के ASP और DM हमसे मिलता नहीं है, यह अधिकार उनको किसने दिया है, समाज हमको दिया है, हम लोगों का प्रतिश्टी बनके यहां हैं, और वहां की सरकारी ओपिसर हमको मिलता नहीं बात नहीं करते हैं, उहां के DM, दिसा कॉमिटी बनाता नहीं है, दिसा कॉमिटी की मिटिंग नहीं होती है, क्योंकि हम उहां पिसाइड करेंगे, हमारे जीते हुए प्रतिश्टी, समाज जिसको सित्वति दिया है, समाज जिसको सम्मान दिया है, चूना है, उसको अधिकार नहीं देंगे आप, मैं विधायक रहते समाई, दो हॉस्पिटल के और रोगी सहाता स्वमिती का मैं चैर्मेन था, दो तीन बार मिटिंग लिया, वहाँ का डाटा लेके मैं हेल्दी मिसल में बताया कि यह होना चाहिए, दूसरे दिन हमको दोनों से हटा दिया गया, दोनों कॉमिटी से हटा दिया गया, उसके पहले तक पताधिकार बल में MLA वहाँ की चैर्मेन होते थे, और में होते ही सारा कानून बदल गया, मोहदय हम सरकारी एक प्रतियुदी है, हमको कहीं सरकीट हाउस नहीं दिया जाता है, सरकारी गेस्ट हाउस में हमको रहने के लिए जगा नहीं दिया जाता है, कोई सरकारी अनुस्ठान में हम लोगों को नहीं बुला जाता है, ना तो MLA ना तो MP, यह अधिकार किस ने दिया है इन लोगों, महोड़े और मज़दर बात है सुनेंगे तो आप तरस जाएंगे एक मेला का उदगाटन था गामिन मेला चलाने वाले टीमसी के लोग वहां के बरिष्टर बिधायक वहां प्रमुक कारिकरता वहां के संग्रक्षत थे और मैं जीतने का वाद मुझे वहां के चीप पैटरन ब बातचीत की कोई राहिंतिक बात नहीं हुए प्रोग्राम खता हो गया मैं वहां से निकला दूसरा स्कूल का प्रोग्रम में गया एक घंटा का वाद मेरा स्कावर रहाया उस बिधायक को टीमसी ने सोकज कर दिया कारण किया है दिली भोस के साथ क्यों बात किया है क्लाइन अस्द्र होंगे अभी माननीय प्रधान मंत्री जी का प्रवास रहा हमारे बंगाल में वो जिस रास्ता से जाने वाले थे हुआ जगाज जगाज हंडा लेके लोग खड़े हो गए प्रधान मंत्री गो बैक आप समझ सकते हैं देश के सब से जससी और सब से पॉपुलर प् कहाँ पकिस्तान चिंदाबाद आजादी की बात हो सकती है वहाँ प्राइमिस्टर जाएंगे उद्गाटन कारकम में उनको कला घंदा दिखाए जागा है गोबेक बोला जाएगा ये बिर्युदुही का सम्मान है क्या महदे और मजदर बात है वहाँ तो रोहिंगा आते हैं मायनमार से उनको कोई गोबेक नहीं बोलता है बंगलादेश से घुसपेटी आते हैं उनको गोबेक नहीं बोला जाता है क्योंको वोटर है लेकिन प्राइमिस्टर का गोबेक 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 होता है ये आज विछी बंगाल की स्थीती है मोदाई बड़े दुख के साथ बोलना पड़ रहा है ये स्थीती चल रही है कॉलेज में, स्कूल में बच्चों को सिखाया जाता है देश का विरुईता कैसे करना है देश विरुदी कैसे बनना है उहां जगा जगा लोग बैट करके धरना कर रहे है चार, छे, दस लोग अजादी, अजादी की गाना गाते है लेकिन मुसीवत तवाई जब चीब मिनिस्टर इनको उकसा रही थी कि करो करो, गलती से इनी बेचारों ने चीब मिनिस्टर को भी गो बैक बोल दिया यह भी देखना पड़ा हम लोगों को, बड़ी दुखी हो गई आपने भाई, एक दिन तो होना ही था, जल्दी हो गई अच्छा है कि कम से कम ग्यान आजा आपको मौदाए, यह स्थीती है यह जो कानून पास हुआ यहां, हम यहां से वापिस कलकता गए और देखें, उहां आग जल रहा है, पूरा प्रदीश में रेल की पट्रियों को उखाड उखाड कर फेका गया, आप कलपना कर सकते हैं ट्रेन को फूखा गया, बस को फूखा गया, एक से एक स्टेशन फूखा गया सारा देश में जितना नुक्षान हुआ 500-600 क्रोर रुपया सबसे ज़्यादा नुक्सान बंगाल में हुआ है सबसे ज़्यादा राष्ट्रियों संपत्ति के नुक्सान बंगाल में हुआ है लेकिन दुरभग इन सिकोंडियों की सरकार है वहाँ पूलिस खड़ी की खड़ी रह गई ना एक डंडा चलाया ना एक एफायर हुआ गोली मारना तो दूर की बात है और हम इसका बिरोध किया तो हमको बदनाम किया जा रहा है हम इसको बिरोध किया हम एक देश भक्त है हमारे एक एक पैसा से स्टेंग बस खरीदा जाता है लाइन बनती है स्टेशन बनता है हमारे पैसा को बरबाद होते हम नहीं देख सेकते हैं इसलिए हमने बिरोध किया और हमारी भासा को लेकिए हमारी बात को लेकिए वामंडर खड़ा किया गया वहाँ हमारे उपर एफायर किया जा रहा है अरे आप लोगों के तो हिम्मत ही नहीं है देश बिर्दी के साथ लड़ने के लिए और हम ओ लोग हैं हमारे पुरवज हमारे ड़क्तर शमा पुरशाद मुखार जी इस देश के सोत्रूं के खिलाब लड़ा है देश के अखरंडिता के लिए बलिदान दिया है आप तो खाली आप तो खाली मजा मार के इस सप्ता उपोख करके और यहां की और आप रबडी खा रहे हैं सप्ता की और हम तो अपना खुन से सीचने वाले हैं इस देश को अजादी को सीचने वाले हैं देश को सीचने वाले हैं जब बंगाल और पाकिस्तान में आग जल रहा था किसी की ह कासमीर में कासमीर भारत के साथ आया और बचा कुछा जो था उनका जोग जो उत्तरसुरी मोदी जी महराज ने इसको पूरा कर दिया पूरा देश के साथ बिलाई कर दिया 370-335 इसको हटा करके इसलिए मोदाय आज हम ऐसा एक राज में रह रहे हैं लगता है हम देश में हैं लेकिन हम देश में नहीं हैं बंगाल में हर चीज अनुखा होता है संग विधान से बाहर देमोकरसी से बाहर परमपरा से बाहर उहां से लोग जाके देश में कहीं भी हंगामा कर सकते हैं लेकिन आप उहां किसी प्रकार बिरोध जता नहीं सकते हैं आपकी बात नहीं कर सकत आवी विधान सभा प्रेस्टाेया में खिलाव निंदा प्रस्ता आबुदमाई Пखा में सिटburger ने जब्धिशान ने आम इए इसलिए मोदैय किसी भी विधान सभा के अद देश की बारे में यहां वक्त से दी देते है जो तरहा है वहां महीम राष्टपती का भाषन हुआ, अथियासिक भाषन हुआ, प्रेणाधाई भाषन हुआ, हम बैठे बैठे टेबल बजा रहे थे, सून रहे थे, प्रेडित हो रहे थे, और कुछ लोग वहां से आकर हाथ में प्लाकार दिखा रहे थे, नो C.A., नो T.M.C., नो C.P.M आज काल का भारत ऐसा होगा, लोग बोलेंगा, नो कॉंग्रेश, नो C.M.C., नो C.P.M. इसलिए महोदाई, आज हम उहां की आवाज यहां पहुचाते हैं, जिस देश से बंदे मातरम की आवाज आई थी, जिस देश से जाहिंद की नादा की थी, जिस देश के सेकड़ों, ह इसके लिए आजादी के लिए जान दिये थे, आज उहां फिर आजादी मांगा जा रहे हैं, किस बात की आजादी मांगते हैं, किस बात की आजादी मांगते हैं, इसलिए जिन लोगों ने एक दिन इन लोगों को धोका दिया, जिनोंने राष्ट्र भाव से प्रेरित होके क कॉंग्रेस को लाया था आज कॉंग्रेस की दूरता से ये दो ही सीट मिली है जो कॉमुनिस्ट ने परिवर्तन का नारा लगा के लोगों के अधिकार को सुरुख सीट करने की वादा किया था उन्हें ने धोका किया तो एक समय 36 सीट चार्ज के जीरो हो गया है बाकी का भी सु करेंगे इसी सब्सक्राइब के साथ सबको धन्यवाद